हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले हैं कि एक सब्सक्राइबर ने हमसे कमेंट करके पूछा है कि उनको एसबीआई से जो है छः लाख का स्टूडेंट लोन चाहिए पाँच सालों के लिए, तो उसका मंथली ईएमआई क्या बनेगा, टोटल उनको कितना इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। फिर हम आपको बताएंगे कि एसबीआई में अगर आप स्टूडेंट लोन वगैरह लेते हो तो यहाँ पे आपके कौन-कौन से कोर्सेज वगैरह आप जो है करने के लिए आपको यहाँ से लोन मिल सकता है, कौन-कौन से एक्सपेंसेस जो है आपके यहाँ पे कवर मिलेंगे हो जाएंगे। फिर यहाँ पे आपको क्या फीचर्स, क्या Eligibility, क्या डॉक्यूमेंट वगैरह रिक्वायर होगा, तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे हम इस वीडियो में। तो वीडियो को जो पूरा आखिर तक वॉच करिएगा, वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम चलते हैं अपने ईएमआई कैलकुलेटर पे, जहां पे हम आपको मंथली ईएमआई कैलकुलेट करके बताएंगे बताएंगे। तो यह है education loan का ईएमआई कैलकुलेटर। यहाँ पे आप डिटेल में मंथली ईएमआई कैलकुलेट कर सकते हो। तो सबसे पहले हमको अमाउंट लेना है, जो हमें लेना है छह लाख रुपए का, तो हमने यहाँ पे छह लाख का अमाउंट डाल लिया। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है education loan में देख लेते हैं। तो हमको लेना है स्टूडेंट लोन से, तो यहाँ पे स्टूडेंट लोन में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग हो रही है, देखिए SBI student loan scheme, अगर आप साढ़े सात लाख तक का लोन लेते हो तो आपको 10.90% से स्टार्टिंग होगी, और अगर आप जो है गर्ल स्टूडेंट हो तो आपको 0.50 जो है यहाँ पे कंसेशन वगैरह भी दिया जाएगा। और साढ़े सात से ऊपर का भी लेते हो तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है यहाँ पे सेम होगा। तो यहाँ पे 10.90 से स्टार्टिंग होगी, ये स्टार्टिंग पॉइंट है। यहाँ पे भी देखिए आपको कंसेशन वगैरह मिल रहा, 0.50% जो है कंसेशन, जो गर्ल वगैरह स्टूडेंट वगैरह होंगे उनको जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट पे जो है कंसेशन वगैरह दिया जाएगा। तो हमने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लिया वो 10.90 ही मान लिया, जो मिनिमम चल रहा है। तो यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट डाल देते हैं सबसे पहले 10.90। लोन tenure हमको लेना है पाँच साल के लिए, तो हमने यहाँ पे पाँच साल सेलेक्ट कर लिया। तो छह लाख का हमको स्टूडेंट लोन लेना है 10.9% के interest rate पर पाँच सालों के लिए। तो मंथली ईएमआई जो आपका बनेगा वो बनेगा तेरह हजार सोलह रुपए। इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आपको एक लाख अस्सी हजार नौ सौ तैंतीस रुपए। टोटल पेमेंट आपको करनी होगी सात लाख अस्सी हजार नौ सौ तैंतीस रुपए। इस तरीके से आप अपना मंथली ईएमआई डिटेल से कैलकुलेट वगैरह कर सकते हो। तो यहाँ पे काफी डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन वगैरह मिल जाएगी इस वेबसाइट पर। तो इस वेबसाइट पर जो विजिट करना मत भूलेगा, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब हम आपको एक और वेबसाइट के बारे में बताना चाहेंगे जहां पे आपको लोन के ऑफर वगैरह आप जो है चेकआउट कर सकते हो। इसका नाम है Desi loan, all banks loan offer. इस वेबसाइट पर देखिए आपको हर बैंक का होम लोन हो, पर्सनल लोन हो, कार लोन हो, टू व्हीलर लोन हो, education loan हो, क्रेडिट कार्ड हो, इन सब के आपको ऑफर वगैरह के लिंक मिल जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे education loan के वगैरह के लिंक मिल जाएंगे, जैसे कि Axis bank education loan, SBI है, एचडीएफसी है, पीएनबी है, आईसीआईसीआई है, कोटक महिंद्रा बैंक है। तो इन जो है चार पांच बैंकों के आपको यहाँ पे ऑफर वगैरह के लिंक मिल जाएंगे। जो भी education loan का जो है ऑफर वगैरह बैंक लॉन्च करती है तो उसके आपको लिंक वगैरह इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे। और भी कुछ इंपॉर्टेंट लिंक वगैरह मिल जाएंगे, जैसे कि अगर आपको interest rate चेक करना है, Eligibility चेक करनी है, डॉक्यूमेंट वगैरह चेक करना है, तो आप जो है यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो इस वेबसाइट पर जो विजिट करना मत भूलेगा, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब हम चलते हैं यहाँ पे स्टूडेंट लोन में जो है यहाँ पे फीचर्स, Eligibility और डॉक्यूमेंट वगैरह देख लेते हैं कि क्या क्या लगेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले इसका फीचर वगैरह देख लेते हैं। तो रीपेमेंट जो पीरियड है वो आप मैक्सिमम जो है पंद्रह सालों के लिए यहाँ से स्टूडेंट लोन वगैरह ले सकते हो। और यहाँ पे जैसे आपको रीपेमेंट पीरियड का ये सिस्टम है, इसमें किसी कोर्स को आपको करना है तो उसके लिए आपने पांच साल का यहाँ से लोन लिया, अब वो पांच साल प्लस एक साल और जोड़ दोगे तो मतलब छह साल के अंदर जो है आपको रीपेमेंट जो है अपना पूरा करना होगा। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ देखिए, repayment period of up to पंद्रह years after course period plus twelve month of repayment holiday. Processing charges वगैरह क्या लगेंगे, तो यहाँ पे अगर देखिए आप बीस लाख तक का लोन लेते हो तो कोई भी प्रोसेसिंग चार्जेस नहीं लगेंगे, तो हमें लेना है छह लाख का तो हमारे भी कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं लगेगी। और अगर आप बीस लाख से ज़्यादा का लोन वगैरह लेते हो तो आपको दस हज़ार जो है यहाँ पे प्रोसेसिंग चार्जेस वगैरह देने पड़ेंगे। सिक्योरिटी वगैरह अगर आप जो है साढ़े सात लाख तक का ले सकते हो तो ओनली पेरेंट्स और गार्जियन जो होंगे वो उनको आप जो है को बोरोवर्स वगैरह बना सकते हो। और अगर आप साढ़े सात लाख के ऊपर लेते हो तो parents, guardian as co borrower and tangible collateral security भी आपको यहाँ पे देनी पड़ेगी। अब मार्जिन वगैरह देख लीजिए, अगर आप चार लाख तक का लोन लेते हो आपको कोई भी मार्जिन वगैरह नहीं, मतलब अगर चार लाख लोन के लिए आप अप्लाई करते हो एसबीआई से तो पूरा चार लाख रुपए आपको एसबीआई प्रोवाइड कर देगा। लेकिन अगर आप चार लाख के ऊपर का लोन लेते हो और अगर आपको स्टडी करना है इंडिया में, इंडिया में स्टडी करने के लिए आप लोन वगैरह ले रहे हो तो आपको जो है 95 परसेंट तक जो अभी आपने अमाउंट मांगा होगा उसका 95 परसेंट जो है एसबीआई आपको प्रोवाइड कर देगा। और अगर आपको अब्रॉड वगैरह में स्टडी करना है इसी स्कीम के थ्रू तो एसबीआई आपको जो है 85 परसेंट जो होगा आपके जो जितना भी आपने लोन अमाउंट मांगा होगा उसका 85 परसेंट जो है लोन आपको प्रोवाइड करेगा। यहाँ पे देखें लिखा हुआ है repayment will commence one year after completing of course. मान लीजिए आपने पांच साल का कोई कोर्स करा होगा तो पांच साल और प्लस एक साल और जोड़ दीजिएगा तो उसके बाद जो है आप रीपेमेंट वगैरह रीपेमेंट वगैरह अपना कर सकते हो। लोन आप जो है मैक्सिमम पंद्रह साल के लिए वगैरह ले सकते हो। अब हम Eligibility वगैरह देख लेते हैं कि क्या रिक्वायर होती है, कौन कौन से जो है ऐसे कोर्सेज वगैरह हैं जो जो इस स्कीम के थ्रू आपके कवर हो जाएंगे। तो अगर आपको स्टडीज करना है इंडिया में तो इंडिया में स्टडी करने के लिए आपको कौन कौन से कोर्सेज वगैरह मिल जाएंगे, जैसे कि आपको ग्रेजुएशन वगैरह करना है, पोस्ट ग्रेजुएशन की कोई डिग्री या डिप्लोमा वगैरह करना है, देखिए यहाँ पे लिखा प्रोफेशनल डिग्री या डिप्लोमा करना है, courses conducted by colleges and university, जो यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस वगैरह आपको कराते हैं, approved by UGC, AICTE, IMC, government. और रेगुलर डिग्री मान लीजिए आपको करनी है, डिप्लोमा कोर्सेज करना है कंडक्टेड बाय जैसे कोई भी, जैसे बहुत सारे इंस्टीट्यूट वगैरह जैसे आईआईटी, आईआईएम, आईआईएम वगैरह। जो कोर्स कवर होगा वो होगा टीचर ट्रेनिंग मान लीजिए आपको करनी है, nursing course approved by central government और स्टेट गवर्नमेंट, ये आपको करना है, इसके लिए आप जो लोन वगैरह ले सकते हो। रेगुलर डिग्री करना है, diploma courses like aeronautics, pilot training, shipping वगैरह approved by director general of civil aviation, shipping वगैरह जो है वो कोर्सेज भी आप यहाँ से कर सकते हो। Job oriented professional technical graduation courses, post graduation degree and diploma courses जैसे कि एमसीए, एमबीए, एमएस वगैरह। उसके बाद अगर आपको इस अब्रॉड वगैरह में स्टडी वगैरह करना है तो अगर आपको जो है अब्रॉड वगैरह में स्टडी वगैरह करना है अगर आपको कम अमाउंट लेना है तो आप इस स्कीम के थ्रू ले सकते हो, लेकिन अगर आपको जो अमाउंट है वो आपको बहुत ज़्यादा लेना है तो उसके लिए आप जो है इनकी दूसरी स्कीम चलती है जो है एसबीआई एडवांटेज स्कीम है, जिसके थ्रू जो है यहाँ पे जो फॉरेन में जाके पढ़ाई करना चाहते हैं वो उस स्कीम के थ्रू जो है लोन वगैरह ले सकते हैं। वहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है स्टूडेंट लोन से थोड़ा सा जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट कम आपको मिलेगा। अब यहाँ पे अगर आपको अब्रॉड वगैरह में पढ़ाई करनी है लेकिन आपको जो है लोन अमाउंट थोड़ा कम लेना है तो आप इस स्कीम के थ्रू ले सकते हो। तो यहाँ पे देखिए अब्रॉड वगैरह में कौन कौन सी जो है डिग्री वगैरह आप कर सकते हो, तो job oriented, professional, technical, graduation degree courses, post graduation degree, diploma courses जैसे कि M C A, M B A, M S वगैरह। उसके बाद जैसे courses conducted by C I M A, chartered institute of management account London, तो इन सब के लिए जो है यहाँ पे आप जो है कोर्सेज वगैरह यहाँ पे ले सकते हो, उसके लिए लोन वगैरह ले सकते हो। अब कौन कौन से एक्सपेंसेस होंगे जो कवर होंगे आपको इस लोन में, तो देखिए कॉलेज, स्कूल और हॉस्टल के जो है आपको पूरी फीस जो है यहाँ पे पे करी जाएगी। एग्जामिनेशन, लेबोरेटरी और लाइब्रेरी फीस भी जो है यहाँ पे कवर हो जाएगी। परचेज ऑफ बुक, बुक वगैरह खरीदनी, इक्विपमेंट, इंस्ट्रूमेंट, यूनिफॉर्म वगैरह आपको खरीदनी है, तो कंप्यूटर वगैरह परचेज वगैरह करना है आपको। फिर यहाँ पे जो है आपका caution deposit, building fund, refundable deposit, यहाँ पे ट्रैवल एक्सपेंसेस आपके कवर हो जाएंगे। Passage money for study abroad, cost of two wheeler loan up to अगर पचास हज़ार तक का जो है यहाँ पे आपको टू व्हीलर भी जो है आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और कोई अदर एक्सपेंसेस रिक्वायर्ड होंगे तो कंप्लीट योर कोर्स, मान लीजिए आपको जैसे कोई स्टडी टूर करना है, प्रोजेक्ट वर्क है, उसके लिए भी आपको जो है यहाँ पे लोन वगैरह। तो यहाँ पे लोन अमाउंट देखिए मैक्सिमम कितना ले सकते हो, तो अगर आप इंडिया में स्टडी करोगे तो मेडिकल कोर्सेज है तो तीस लाख तक का लोन ले सकते हो, अदर्स कोर्सेज हैं तो दस लाख तक का लोन ले सकते हो। और अगर आपको अब्रॉड वगैरह में करना है तो आप यहाँ पे देखिए मैक्सिमम साढ़े सात लाख तक का लोन वगैरह ले सकते हो। लेकिन अगर आप जो है साढ़े सात से भी ऊपर का लोन लेना चाहते हो तो आपकी जो इनकी स्कीम चलती है ग्लोबल एडवांटेज स्कीम, इसमें आप मैक्सिमम डेढ़ करोड़ तक का जो है यहाँ से लोन वगैरह ले सकते हो। तो ये इसकी Eligibility वगैरह रिक्वायर रहती है। अब जो देखिए डॉक्यूमेंट वगैरह क्या रिक्वायर होंगे वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो आपको अपनी जो है जो भी स्टूडेंट वगैरह होगा उसकी marksheet of tenth, twelfth graduation, twelfth की मार्कशीट और ग्रेजुएशन अगर करना करा हुआ है उसको पोस्ट ग्रेजुएशन वगैरह करना है तो ग्रेजुएशन की डिग्री आपको यहाँ पे लगेगी। इंट्रेंस एग्जाम रिजल्ट वगैरह लगना दिखाना पड़ेगा आपको। Proof of admission to course जो है आपका एडमिशन, मान लीजिए आपने जो ऐसे इंडिया में किसी यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया था और आपका जो है एडमिशन वगैरह जो है यहाँ पे हो गया है, तो उसके लिए आपको जो है यहाँ पे proof of admission of course दिखाना पड़ेगा, या आपको offer letter, admission letter, ID card वगैरह दिखा सकते हो। Schedule of expenses for course, मतलब आपको जो है पूरे कोर्स का जो है एक शेड्यूल वगैरह जो होगा वो आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। Copies of letter confirming scholarship, freeship वगैरह, गैप सर्टिफिकेट वगैरह दिखाना पड़ेगा। Passport size photograph of student, parent, co borrower, guarantor वगैरह, तो सबकी एक एक कॉपी आपको जो है यहाँ पे दिखानी पड़ेगी। Asset liability statement of co applicant, guarantor की जो है आपको यहाँ पे एसेट और लाइबिलिटी वगैरह दिखानी पड़ेगी। लेकिन ये उनको दिखानी पड़ेगी जिनका जो है, जो मान लीजिए साढ़े सात लाख से ऊपर का लोन वगैरह ले रहे हो।
सैलरी अगर देखिए आपको जो है आप मान लीजिए स्टूडेंट वगैरह तो आपके गार्जियन वगैरह जो होंगे, आपके को एप्लीकेंट और गारंटर वगैरह होंगे, तो उनको जो है अपने सैलरी स्लिप दिखाना पड़ेगा, फॉर्म 16 और लेटेस्ट इनकम टैक्स रिटर्न वगैरह दिखा सकते हो। और अदर जो सैलरीड पर्सन नहीं है, मान लीजिए कोई सेल्फ एम्प्लॉयड है, तो उनको बिजनेस एड्रेस प्रूफ आपको दिखाना पड़ेगा और लेटेस्ट इनकम टैक्स रिटर्न वगैरह आपको दिखाना पड़ेगा। फिर यहाँ पे bank account statement last six month का दिखाना पड़ेगा, पेरेंट, गार्जियन और गारंटर का, copy of sale deed other document वगैरह, प्रॉपर्टी रिलेटेड डॉक्यूमेंट वगैरह आपको यहाँ पे दिखाने पड़ेंगे। फिर यहाँ पे पी पैन कार्ड जो है, पैन नंबर आपको दिखाना पड़ेगा स्टूडेंट का, पेरेंट को बोरोवर और गारंटर सबका जो है पैन नंबर आपको दिखाना पड़ेगा, आधार कार्ड जो है दिखाना पड़ेगा, पासपोर्ट अगर अब्रॉड वगैरह में जा रहे हो तो पासपोर्ट आपको मैंडेटरी है। सबमिशन ऑफ ओवीडी जो है, ओवीडी का मतलब होता है ऑफिशियल वैलिड डॉक्यूमेंट जो है आपको यहाँ पे दिखाने पड़ेंगे, जैसे कि आप दे सकते हो उसमें passport, driving licence, proof of Aadhaar का नंबर आप दे सकते हो, वोटर आईडी कार्ड दे सकते हो, जॉब कार्ड वगैरह दे सकते हो। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह होंगे जो रिक्वायर होंगे। और ओवीडी अगर जो है प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए चाहिए तो यहाँ पे कोई भी अपना बिल वगैरह दिखा सकते हो, प्रॉपर्टी और म्यूनसिपल टैक्स रिसिप्ट दिखा सकते हो, पेंशन और फैमिली पेंशन पेमेंट ऑर्डर वगैरह दिखा सकते हो। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह रिक्वायर होते हैं। अगर आप एसबीआई से स्टूडेंट लोन वगैरह लेने जाते हो तो आपको इतने डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पे दिखाने पड़ सकते हैं। तो आई होप वीडियो हमारा आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें कमेंट करके बताएगा आपको वीडियो हमारा कैसा लगा। और अगर आपका कोई क्वेरी वगैरह है लोन से रिलेटेड तो हमारे किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।